दोस्तों कि आपने कभी सोचा है कि ट्रेन का ब्रेकिंग सिस्टम कैसे काम करता है ट्रेन का ब्रेकिंग सिस्टम आम गाडियों से बिल्कुल उल्टा होता है जहां आम गाडियों में हमें ब्रेक लगाने होते हैं वहीं ट्रेन में ब्रेक पहले से ही लगे हुए होते है ट्रेन को आगे बढ़ाने के लिए लोको पाइलेट को ब्रेक हटाने पड़ते है ट्रेन के हर वील में दो ब्रेक सूज होते है ये ब्रेक सूज हमेशा ट्रेन के वील के साथ चिपके हुए रहते है लोको पाइलेट ब्रेक हटाने के लिए इस पाइप की मदद से प्रेसर भरता है जिससे ब्रेक सूज ट्रेन के वील से 5 mm पीछे हट जाते है उसके बाद ट्रेन आगे बढ़ती है और जब लोको पाइलेट को ट्रेन रोकनी होती है तो लोको पाइलेट इस प्रेसर को निकाल देता है जिससे ब्रेक सूज फिर से ट्रेन के वील के साथ चिपक जाते है